दलितों का वोट पाने की नीयत से जिस तरीके से केंद्र की सरकार ने और मोदी सरकार ने एस सी कानून में संशोधन किया 2014 के कानून को बदलकर बिना जांच के जेल भेजने का एक प्रावधान किया, वो उन्होंने सवर्णों को डराने के उद्देश्य से किया।
कल्ला जी हमारे वरिष्ठतम नेताओं में हैं, उन्होंने सही कहा है। आम जनमानस की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए SC-एसटी एक्ट जनता कह रही है कि ये काला कानून है। ये सवर्ण ही नहीं, इससे 78% समाज के लोग पीड़ित हैं और ये एक्ट अंग्रेज़ों के रोलेट एक्ट के समान है।
सवर्ण जातियों की जो नाराजगी है वो सोशल मीडिया जैसे प्लेटफॉर्म पे खुलकर दिख रही है। सवर्णों की इस नाराजगी को भांपते हुए भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता पूर्व केंद्रीय मंत्री कलराज मिश्र ने भी कहा है कि इस पूरे प्रकरण पर पुनर्विचार की आवश्यकता है। सभी दलों को आगे आकर इस पर चर्चा करने की भी ज़रूरत है। और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी इस पूरे प्रकरण पर कुछ भी बोलने से बच रही है। सवर्ण जातियों की जो नाराजगी देखने को मिल रही है, इससे संकेत लगाए जा रहे हैं कि नरेंद्र मोदी दोबारा क्या भारत के प्रधानमंत्री बन पाएंगे। मिशन मोदी अगेन पीएम का उनका सपना क्या अधूरा रह जाएगा। लखनऊ से ईटीवी के लिए धीरज त्रिपाठी।